अरी बहनो रुक जाओ जरा कच्चू बात करने तुमसे सुनो हमारी तो आधी सिंदगी निकल गई इसी में ही सुबा सूरज जुगने से पहले उठना लोटा लेके जंगल में शौच के ले जाना साब बिच्चू बुंडे बदमा शुकडर कितने बच्चे को गाउ में दस जैसी बीमारियों से मरते वे देखा हैं और तो बच गए वो पूरी तरह से विक्सित होने से वन्चित रह गए क्या तुमें भी अपने बच्चे रोगी चाहिए या तंद्रुस्त हम जाते हैं शौच के लिए पर ना जाने कितने सारी बिमारिया गर ले आते हैं खुले में शौच जाने से एक व्यक्तिगों दवाईयों के साड़े छे अधार का नुकसान होता है क्या एकमराशिये बेनो उपर से कोई पेट से हो या कोई और दर्द जान पे बनाती है गर्बपाथ हो सकता है इंफेक्शन हो सकता है इज़त खत्रे में आ सकती है पर ये सब बलाई टल सकती है अगर हम घर में शौच आले बनाए और इसका इस्तेमाल करें जी हाँ देश भर में एक मुहीम शुरू हो गई है खुले में शौच मुक्त होने की अभी पांच महीने पहले ही की तो बात है चत्रीस घर की कमली बेहन ने सबसे पहले अपने घर में शौचा ले बनवाया यही बात चत्रीस घर के जश्पुर जिले के साना गाउं की सरपंच काजल रॉय को मनजूर न थी उन्होंने अपने गहने गिरवी रख दिये और अपने घर के साथ-साथ पूरे गाउं में सो शौचा ले बन बाए और ऐसे देखते ही देखते देश भर में किवल धाई साल में साठे तीन करोर से भी ज्यादा शौचा ले बन गए स्वस्ट रहेंगे तो स्वस्ट रहेंगे, स्वस्ट रहेंगे तो जादे काम कर पाएंगे और जादे पैसे गमा पाएंगे, अपने परिवार को और कुछ कर पाएंगे, है ना, चलो हम भी समय में जुड़ जाएं, अपने घर में शौचाले बनाएं, और अपने गाव को नमस्ती दीदी, मुबार रखो, आपने अपने घर पे शौचाले बना लिया पर कभी आपने सोचा हैं कि स्कूल में पीने का पानी और शौचाले अगर नहीं होता तो हमारे बच्चों को दस, पीलियार और अन्य कितनी सारी बिमारियां लग सकती है हमारे फूल जैसे बच्चे हमेशक के लिए कुपुशिद रह जाते हैं और सबसे बुरी बात हमारे बच्चों की पड़ाई लिखाई सब बरबाद हो जाती है पर लड़किया तो बड़े होते स्कूल छोड़ देती है इस बात के जड़ से कि स्कूल में अगर टॉलेट नहीं है तो उन दिनों में अपना ख्याल कैसे रखेगी पर अब भारत देश ने ठान हो जाए हर स्कूल में शोचाले बनाने की वो भी लड़कियों का लग और लड़कों का लग साल दस साल में लाको स्कूल में टॉलेट भी बने है और लाको स्कूल में सेनेडिशन प्रोग्राम भी चाले हुए है और रिजल्ट हमारे आखों के सामने है शोचाले बनते ही स्कूलों में लड़कियों की संक्या कई गुना बढ़ी है और उनकी पढ़ाई भी तो दीदी आपको बच्चों को खूब पढ़ा रहे और खूब लिखा रहे और स्वस्त भी रखना है ठीक है गुडबाई दीदी